सुस्वागतम। स्ट्रिंग में हम काफी आगे आ चुके हैं। हमने ये देख लिया कि स्ट्रलेन फंक्शन कैसे काम करता है और हमने अपना खुद का स्ट्रलेन फंक्शन भी बना लिया है। स्ट्रलेन का मतलब है स्ट्रिंग की लेंथ निकालने वाला फंक्शन। ओके, अब बात यहाँ पे हम करेंगे और भी एडवांस टॉपिक्स के बारे में, स्ट्रिंग पर ही जो होने वाले हैं एडवांस टॉपिक। ठीक है, तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं। तो वेलकम बैक गाइस, एक और ब्रांड न्यू वीडियो में आपका स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम बढ़ाने वाले हैं स्ट्रिंग को एक और लेवल ऊपर। मतलब कि हम स्ट्रिंग के बारे में और भी कुछ जानेंगे, और भी फंक्शंस देखेंगे, और भी चीजें देखेंगे स्ट्रिंग के बारे में, अपने खुद के फंक्शंस भी बनाएंगे। ध्यान रखना, जो जो मैं फंक्शन आपको लाइब्रेरी से यूज करके दिखाऊंगा ना, वे फंक्शन मैं खुद के भी बनाऊंगा, आपको दिखाऊंगा बना के, ठीक है। और आप भी बना के देखना, फिर आपका मन करेगा कि आप अपनी खुद की लाइब्रेरी क्यों नहीं बना लेते, ठीक है। तो वो भी आप बना सकते हो, बिल्कुल बना सकते हो, पर पहले सीख तो लो अच्छे से, है कि नहीं। तो चलिए गाइस हम आगे बढ़ते हैं और इस टॉपिक को आगे बढ़ाते हैं। तो मैं क्या सोच रहा हूं, मैं सोच रहा हूं कि इसको इतना ही रहने देते हैं, हम एक और नई फाइल बनाते हैं। इसको कॉपी करके पेस्ट करता हूं और यहाँ पे इसकी जो 18 है इसकी जगह मैं 19 लिख देता हूं। और स्ट्रिंग को पार्ट 2 है, है ना, स्ट्रिंग का पार्ट 2 है ना, तो यहाँ पे मैं स्ट्रिंग डॉट सी तो है ही, यहाँ पर मैं 2 लिख देता हूँ, 2। ओके, तो ये हमारी नई वीडियो का कोड होने वाला है। और इस स्ट्रलेन फंक्शन को मैं यहीं रहने दूंगा, यहीं रहने दूंगा, बल्कि मैं एक काम करता हूँ, इस स्ट्रलेन फंक्शन को नीचे ले जाता हूँ, ठीक है। और इसकी डिक्लेरेशन रख देते हैं हम ऊपर, यहाँ पे कॉपी करते हैं और यहाँ पर पेस्ट कर देते हैं। और इस एस टी आर को चाहे तो अब हम हटा सकते हैं यहाँ पर। ओके, डिक्लेरेशन मैंने दे दिया ऊपर इस फंक्शन की, तो ये काम इजीली अच्छे तरीके से करेगा, ठीक है। देखो जो जो मैंने आपको टॉपिक्स कराए हैं पहले, वे सभी अब आने वाली वीडियोस में काम आने लग रहे होंगे। आपको दिख रहा होगा कि देखो कैसे हम फंक्शन बनाते थे, कैसे हम रिटर्न करते थे, डिक्लेरेशन देते थे, if else statement लगाते थे, लूप लगाते थे, तो वो अब हमारे रियल work में काम आएंगे, ठीक है। तो अब हम बात करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर स्ट्रिंग को प्रिंट करवाने के बारे में और स्ट्रिंग को उठाने के बारे में इनपुट से, स्कैनएफ से हम जब हम उठाते हैं स्ट्रिंग को तो कैसे उसको हैंडल करा जाए। देखो यहाँ पे हमने प्रिंट करवाया था, डायरेक्ट हमने स्ट्रिंग ली थी, लेकिन मैं अब यहाँ पर नहीं लेना चाहता इसको, ठीक है। मैं डायरेक्ट यहाँ पर देता हूँ 50। 50 का मतलब है कि भाई 50 की कैरेक्टर तक की नेम इसके अंदर सेव हो सकते हैं, ठीक है। और लेंथ हम बाद में निकालेंगे, पहले हमको स्ट्रिंग तो पता होनी चाहिए ना, स्ट्रिंग है कितनी बड़ी, कहाँ है, क्या है, वो सब हमें पता होनी चाहिए। लेंथ हम बाद में निकालेंगे। ओके, अब मैं क्या करने वाला हूँ, अब मैं इसके अंदर ना नेम जो अपना इनपुट से देने वाला हूँ, ठीक है। और वो कैसे देंगे, प्रिंट एफ लिखूंगा मैं यहाँ पर। यहाँ पर मैं प्रिंट एफ के बाद एक ब्रैकेट लगाऊंगा, उसके अंदर मैं लिखने वाला हूँ यहाँ पर एंटर योर फुल नेम, ठीक है। अब ध्यान से देखना मैंने फुल नेम क्यों लिखा है, उसके पीछे भी एक रीजन है, ठीक है। अब वो मैं रीजन बताऊंगा आपको। पहले मैं स्कैन एफ करता हूँ। स्कैन एफ में देखो हमें स्ट्रिंग लेनी है तो मैं परसेंटेज एस लगा दूंगा, बिल्कुल लगा दूंगा, ठीक है। और किसके अंदर सेव करवानी है, address of N A M E, बोले तो address of N A M E. अब मैं यहाँ पर सेमीकोलन लगाऊंगा। अब मैं क्या करता हूँ, नेम को प्रिंट भी करवाता हूँ, ठीक है। प्रिंट एफ, और प्रिंट एफ के बाद मैं यहाँ पे लिखूंगा परसेंटेज एस, और उसके बाद नेम को प्रिंट करवाएंगे हम, ठीक है। और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ योर नेम, ठीक है, यहाँ पे मैं नेम को प्रिंट भी करवा दूंगा, नेम प्रिंट हो जाए भाई, डन। अब देखो यहाँ पर क्या होने वाला है, जैसे मैं इसको रन करूंगा ना तो हमको ये पूछेगा कि भैया बताओ क्या लिखना है, बताओ, है ना, पूछ रहा है ना। यहाँ पर एक वो भी आई होगी वार्निंग, तो इसको अभी के लिए छोड़ो, ठीक है, इसको बाद में हम अपने आप सॉल्व कर लेंगे। वार्निंग देखते रहा करो और एरर भी देखते रहा करो कि क्या एरर आया है, इससे आपका जो नॉलेज है वो बढ़ेगी और एरर सॉल्व करने में आप थोड़े से बढ़ोगे, लॉजिक बढ़ेगा कि क्या एरर है, उसको पढ़ा करो अच्छे से। जब तक आप एरर को पढ़ोगे नहीं, कॉपी करोगे, चैट जीपीटी पे डाल दोगे, वो सोल्यूशन तो दे देगा पर तुम्हें पता तो नहीं होगा ये क्यों आया है। तो पहले एरर को पढ़ो, कॉपी पेस्ट करने से पहले एरर को पढ़ो और खुद सॉल्व करने की कोशिश करा करो। अब हम यहाँ पे अगर अपना नाम दें D E A T H, enter करता हूं तो हमारा नाम यहाँ पे प्रिंट हो गया, ठीक है। लेकिन यहाँ पर हमने फुल नेम नहीं दिया, मैंने कहा था कि फुल नेम दो भाई, फुल नेम दो, तो यहाँ पे हमने तो दिया नहीं फुल नेम। चलो छोड़ो, कोई बात नहीं। अब हम क्या करेंगे, दोबारा से इस प्रोग्राम को रन करेंगे और अब मैं देने वाला हूं full name D E A T H और सी ओ डी ई। अब मैं अगर एंटर करूं तो मेरा नाम पूरा प्रिंट होना चाहिए, पर यहाँ पर कुछ चीज अटपटी चटपटी सी हो जाएगी, मेरा फुल नाम प्रिंट नहीं होगा। मैंने फुल नाम दिया है DeathCode, पर प्रिंट हो रहा है मेरे पास डेथ। भाई ये क्या चक्कर है, मतलब अगर ये स्पेस और कोड जा रहा है इसके अंदर तो इसकी लेंथ भी बढ़नी चाहिए, है ना। तो एक काम और करते हैं, हम यहाँ पर इसकी लेंथ भी प्रिंट करवा के देख लेते हैं। हम यहाँ पर लगाते हैं बैकस्लैश एन और यहाँ पर हम लिखेंगे एल ई एन और परसेंटेज डी, और यहाँ पर हम क्या इसकी लेंथ भी देख लेंगे। माइस्टर लेंथ फंक्शन है, उसके अंदर हम नेम को भेज देंगे और हमारी जो इसकी लेंथ है स्ट्रिंग की वो निकल के भी आ जाएगी। रन करते हैं प्रोग्राम को और ये देखो अब हम यहाँ पे लिखते हैं D E A T H C O D E, enter करते हैं तो लेंथ तो आई भाई पांच। भाई मैंने तो पांच लिखे ही नहीं, मैंने तो दस कैरेक्टर लिखे थे यहाँ पे DeathCode, ये टोटल दस बने ना, चार ये और पांचवा स्पेस और पांच ये डेथ, ठीक है। तो ये तो दस बने थे पर ये गए ही नहीं, ऐसा क्यों? और अगर हमें ये लेने हो तो हम क्या करें, हम क्या करें, तो उसका सोल्यूशन मैं आपको दूंगा। उसके लिए एक और फंक्शन है, स्ट्रिंग को कंप्लीट अगर लेना हो, अगर आप स्कैनर से परसेंटेज एस करके स्ट्रिंग को लोगे तो यहाँ पर आपका वो स्पेस नहीं उठाएगा, जहां पर भी स्पेस आ जाएगा ना वहां से वो वहीं पे ब्रेक कर जाएगा और उससे आगे के कैरेक्टर्स को नहीं उठाएगा। क्या बोले तो नहीं उठाएगा। ओके, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहां पर आपको एक फंक्शन यूज करना पड़ेगा जो कि है एफ गेट्स। अब ये एफ गेट्स क्या है, एफ गेट्स का आप कैसे यूज करोगे? एफ गेट्स का यूज करने के लिए आपको सबसे पहले देखो इसके अंदर ये क्या क्या मांग रहा है। ये सबसे पहले मांग रहा है कि भाई मेरे को नाम बताओ एरे का, तो ये एरे है नेम, और उसके बाद कितनी बड़ी ये लेंथ होनी चाहिए, उसके बाद ये फिफ्टी की है, और उसके बाद आपको लिखना पड़ेगा S T D I N. देखो ये जो मेनली फंक्शन है ना एफ गेट्स, ये हम फाइल जब फाइल हैंडलिंग करेंगे सी में उसमें यूज करेंगे। फाइल हैंडलिंग का मतलब जब हम एक किसी फाइल के अंदर से डेटा उठा रहे हैं और किसी फाइल के अंदर डेटा डाल रहे हैं तो उसके अंदर हम एफ गेट्स का यूज करेंगे। और अगर आपको एफ गेट्स का यूज यहाँ पर करना है तो आपको इस तरीके से करना पड़ेगा, ठीक है। अब आपका जो प्रोग्राम है ना वो अच्छे तरीके से काम करने वाला है। अब यहाँ पर आप देखना, मैं अगर इसको रन करता हूँ और रन करने के बाद अब मैं यहाँ पर अगर लिखता हूँ D E A T H C O D E code enter करता हूँ तो योर नेम आ गया हमारा DeathCode ठीक है? अब ये लेंथ जो इसने 11 दिखाई है, वो मेरे को समझ नहीं आ रहा क्यों दिखाई है। डी ई ए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, नौ और दस। दस यहाँ पर होने चाहिए थे, पर इसने लेंथ इलेवन दिखाई है, ठीक है? चलो एफ़ गेट्स का हम यूज़ नहीं करेंगे वैसे भी, हम स्कैनएफ का ही यूज़ करेंगे। वापस से हम जाते हैं स्कैनएफ की ओर, और स्कैनएफ में ही हम कुछ ऐसी ट्रिक लगाने वाले हैं कि स्कैनएफ आपकी पूरी की पूरी स्ट्रिंग को कैलकुलेट करेगा। एक बार वाई करते हैं यहाँ पर। अब हम यहाँ पर स्कैनएफ का यूज़ करेंगे पूरी की पूरी स्ट्रिंग को उठाने में। अब वो कैसे करेंगे देखो, यहाँ पर मैं ये लगा देता हूँ एक बार नेम, ठीक है। यहाँ पर देखो ये जो स्कैनएफ है ना, ये कहाँ पे रुकता है, जब भी इसको व्हाइट स्पेस मिल जाता है, ठीक है, जब भी इसको व्हाइट स्पेस मिल जाता है ये वहाँ पे रुक जाता है। लेकिन अब की बार मैं इसको बताने वाला हूँ कि व्हाइट स्पेस पे मत रुक, व्हाइट स्पेस पे तेरे को नहीं रुकना है, ठीक है। रुकना कहाँ है वो मैं भी बताऊँगा। देखो सबसे पहले हम ये वाला करेक्टर लगाएँगे यहाँ पर। देखो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा सिक्स के ऊपर जो करेक्टर होता है यहाँ पर, ये अप एरो का ये कैरेक्टर लगाएँगे। इस कैरेक्टर का मतलब है कि इसके बाद वाला जो मैं कैरेक्टर दूँगा ना, वहाँ पे तेरे को रुकना है, ठीक है, वहाँ पे तेरे को रुकना है। अब मैं अगर यहाँ पे दूं बैक स्लैश एन, तो इसका मतलब क्या समझ रहे हो? इसका मतलब गाइज ये है यहाँ पर कि जब तेरे को बैक स्लैश एन दिखे ना तो तू तब रुकियो, बाकी नहीं रुकना है। अब हमने ये पहले कहाँ पे रुकता था, स्पेस देख के रुकता था, अब हमने वो चेंज कर दिया है, अब हमने वो चेंज कर दिया है और अब ये नई लाइन का बैक स्लैश एन मतलब न्यू लाइन करेक्टर, और न्यू लाइन करेक्टर कब आता है, जब हम यहाँ पे एंटर मारेंगे ना तब वो न्यू लाइन करेक्टर आएगा, ठीक है, समझ रहे हो। जब भी हम एंटर का यूज करते हैं जब तो हम नई लाइन पे पहुँच जाते हैं, और वो नई लाइन पे हम कैसे पहुँचते हैं, बैक स्लैश एन का यूज करके पहुँचते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम बैक स्लैश एन का यूज करने वाले हैं और अब मैं इस प्रोग्राम को रन करने वाला हूँ। ओके, यहाँ पर मैं प्रोग्राम को रन करता हूँ और यहाँ पर अब मैं देने वाला हूँ full name D E A T H C O D E code और एंटर। ये देखो कंप्लीट पूरी की पूरी स्ट्रिंग रीड हुई है और हमारा जो लेंथ है वो भी बिल्कुल करेक्ट आई है, दस, पूरी दस। ओके, तो यहाँ पर इस तरीके से आपको स्कैनएफ का यूज करना पड़ेगा। और इसके लिए मैं आपको एक और चीज बता देता हूँ यहाँ पर कि बार बार आप ये तो लिखने नहीं वाले स्कैनएफ स्कैनएफ, तो मैं एक अपना खुद का फंक्शन बनाने वाला हूँ, समझे। मैं एक अपना खुद का फंक्शन बनाने वाला हूँ जो कि वॉइड रिटर्न करेगा और ये होगा इनपुट। क्या होगा, इनपुट नाम से फंक्शन होगा। सॉरी आई छोटा ले लेते हैं यहाँ पर, और ये भी एक कैरेक्टर पॉइंटर लेगा, एक तो कैरेक्टर पॉइंटर लेगा। ओके, और सेव करते हैं इसको और इसको यहाँ पे कॉपी करता हूं मैं। देखो इसके अंदर हमने अपना खुद का फंक्शन बनाएँगे जो कि स्ट्रिंग को लेके अपनी एरे में सेव करवा देगा, अपनी एरे में सेव करवा देगा, ठीक है। और एक और हम काम करते हैं, जैसे कि हमने एफ गेट्स में किया था, हम यहाँ पर लेंथ भी ले लेते हैं कि भाई कितनी लेंथ होने वाली है। चलो लेंथ ले लेते हैं, हम यहाँ पर एल ई एन ले लेते हैं इंट, भी कितनी लेंथ होने वाली है उस एरे की जो हम लेने वाले हैं। और यहाँ पर भी हम ले लेते हैं यहाँ पर इंट एल ई एन, सॉरी यहाँ पे तो एल ई एन लिखने की जरूरत ही नहीं है, है ना, यहाँ पे तो हम एल ई एन लिखेंगे नहीं क्योंकि कोई जरूरत ही नहीं पड़ती। और इसके अंदर हम आगे काम करेंगे। अब वो कैसे करेंगे देखो, मेनली हमें क्या करना है, जो स्कैनएफ है उसको, सॉरी यहाँ पे हमने स्टार लगा दिया, यहाँ पे हमने लिखना पड़ेगा एस टी आर, ठीक है, नाम तो देना पड़ेगा ना वेरिएबल का, उसके बिना कैसे यूज करेंगे हम। इसको उठाएंगे यहाँ से कट करके यहाँ पे पेस्ट कर देंगे और इस नेम की जगह हम एस टी आर लिख देंगे और अब हमारा काम मेनली हो गया। देखो इंट लाइन की तो हमें जरूरत ही नहीं पड़ी, तो एक काम करते हैं इसको मैं हटा ही देता हूँ वापस, इसकी अभी जरूरत है नहीं मेरे को। तो अब मैं अगर यहाँ पे लगाऊं इनपुट, सीधा मैं इनपुट लगाऊंगा और कुछ नहीं करने वाला, सिर्फ इनपुट लगाऊंगा, इनपुट के बाद ब्रैकेट लगाऊंगा और इसके अंदर अपनी नेम वाली जो मेरी एरे है मैं उसको भेज दूंगा। तो ये क्या काम करेगा, आपको क्या लग रहा है, क्या ये काम करेगा? देखते हैं ट्राई करके, देखने में क्या जाता है यार, हम हम ट्राई कर लेंगे और अगर ये काम करा तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं करा तो अच्छी बात नहीं है। देखो सबसे पहली बात, सबसे पहला सबूत तो ये है कि ये काम कर रहा है कि इसने हमसे एंटर फुल नेम के बाद स्कैनएफ के लिए वेट करने का मतलब पूछ लिया है, तो पूछ लिया है तो मतलब स्कैनएफ काम करा है और स्कैनएफ काम करा है तो मतलब इनपुट फंक्शन हमारा रन करा है, ठीक है। पर हम अपने वैल्यू को डाल के देखते हैं यहाँ पर DeathCode, ओके एंटर करता हूं तो क्या हमारे पास आया कुछ, तो हमारे पास आया your name ए, ठीक है, your name ए हमारे पास आया है। उसका रीजन क्या है और इसका सोल्यूशन हम कैसे कर सकते हैं आपके हिसाब से। तो गाइस ये जो हमारा एरर आया ये इसलिए आया क्योंकि हमने डबल डबल एड्रेस का यूज कर लिया यहाँ पर। अब वो डबल डबल एड्रेस से आप नहीं समझ पा रहे हो कि देखो जब मैंने एस टी आर के अंदर इस एरे को बिठाया यहाँ पर, तो यहाँ पर हमें देखो स्कैनएफ के अंदर क्या देना होता है, स्कैनएफ के अंदर हमें एड्रेस देना होता है, ठीक है। तो हम एड्रेस कैसे देते हैं किसी भी वेरिएबल का, एंड का सिंबल लगा के। और जब हमारे पास पॉइंटर्स हैं यहाँ पर तो हम एंड का सिंबल क्यों लगाएंगे, क्योंकि एस टी आर के अंदर तो हमारा एड्रेस है ना, तो इसलिए वो एरर आया है। और ये मैं आपको स्पेशल बताना चाहता था कि ये इसलिए होता है ताकि आपके जो लॉजिक्स हैं सी के अंदर पॉइंटर्स के प्रति वे स्ट्रोंग हो, क्योंकि सी प्लस प्लस भी अगर हम करेंगे आगे आने वाले फ्यूचर में तो उसमें पॉइंटर्स की बहुत वैल्यू होती है और सी के अंदर भी पॉइंटर्स की बहुत ज्यादा वैल्यू है। अब मैं अगर इस programme को रन करता हूं और अब ये मांग रहा है फुल नेम, अब मैं लिखता हूं डेथ और यहाँ पे लिखता हूं कोड और एंटर करता हूं तो हमारे पास कंप्लीट DeathCode आ चुका है और हमने अपना खुद का इनपुट फंक्शन क्रिएट कर लिया है। हमें किसी की जरूरत नहीं पड़ी, किसी लाइब्रेरी की जरूरत नहीं पड़ी, हमने लेंथ कैलकुलेट कर लिया, हमने सब कुछ कैलकुलेट यहाँ पे कर लिया है। समझ आया आपको? तो हमने इनपुट करना सीख लिया है किसी भी स्ट्रिंग को। और अब मैं आपको एक और चीज बताने वाला हूं। देखो आ, मैं इस लेंथ को यहां से हटा देता हूं, ओके, इस लेंथ को मैं यहां से हटा, सॉरी नेम को मैं यहां से हटा देता हूं और इसको भी मैं यहां से हटा देता हूं। अब मैं नेम को प्रिंट करवाऊंगा कैसे, देखो यहां से मैं पहले तो एक तो बैकस्लैश एन लगा लेता हूं। एक फंक्शन है पुट्स के नाम से, क्या है पुट्स, पुट्स के नाम से एक फंक्शन है जो कि पुट कर देगा किसी भी कैरेक्टर पॉइंटर को, मतलब कि नेम अगर मैं यहाँ पे लिखूं तो वो पुट कर देगा आपको पूरा प्रिंट एफ परसेंटेज फलाना दिखना, ये लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। पर ये सिर्फ एक स्ट्रिंग को पुट करेगा, इसके अंदर आप जैसे इंटीजर परसेंटेज डी लिख के इंटीजर वगैरह दे देते हैं, ऐसे आप नहीं दे सकते हो, ठीक है, ओके। तो इस बात का आपको ध्यान रखना। अगर मैं अब इसको रन करता हूं तो मेरे पास मेरा नाम आ जाएगा, एंटर फुल नेम कह रहा है D E A T H और space C O D enter करता हूं, DeathCode हमारे पास आ चुका है। देखो तो मेरे को ये बस बताना था आपको कि ऐसे आप पुट्स का भी यूज कर सकते हो। और एक और फंक्शन है जो मैंने आपको नहीं बताया, इनपुट की जगह हम गेट्स का भी यूज कर सकते हैं, गेट्स। ओके, अब ये गेट्स क्या करता है, ये सेम हमारे इस वाले तरीके की तरह काम करता है, जैसे हमने जो इनपुट फंक्शन बनाया अपना, ये इस तरीके से काम करेगा। पर इंटरनली ये कैसे काम करता है, इंटरनली कुछ और work है, ठीक है। लेकिन गेट्स का यूज अब आज के टाइम पे मतलब नहीं करते हैं, वैसे तो गेट्स का यूज नहीं करते, स्कैनएफ का ही कर लेते हैं इस तरीके से। जब भी आप स्ट्रिंग लो तो स्कैनएफ का आप इस तरीके से यूज कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर गाइस आज की इस वीडियो के अंदर इतना ही था, और मैं एक बार इसको अगर आपको रन करके दिखाऊं तो ये इजीली रन हो जाएगा। यहाँ पर अगर मैं लिखूं D E A T H और C O D E enter करता हूं तो ये हमारे पास लेंथ आ चुकी है, पर हमने प्रिंट नहीं करवाया था नाम को, तो प्रिंट भी करवा लेते हैं पुट से ही, पुट्स, और यहाँ पे हम रखेंगे और यहाँ पे हम नेम रख देंगे और ये पुट भी कर देगा, है ना। तो अब मैं इसको दोबारा से रन करता हूँ और इस बार मैं कुछ और लिखने वाला हूँ। अब एंटर करता हूँ तो सब्सक्राइब एंड शेयर हमारे पास लिखा आ चुका है, लेंथ 19 आ चुकी है इसकी, ठीक है। तो आप लेंथ वगैरह कैलकुलेट करो और अपने खुद के ऐसे कुछ फंक्शन बना के देखो, और कुछ अब इस पे टॉपिक पे बात करेंगे हम आने वाली वीडियोस में कि कैसे एक स्ट्रिंग को दूसरी स्ट्रिंग के साथ मैच किया जाए, मतलब कि कैसे देखें कि ये स्ट्रिंग क्या इक्वल है इस स्ट्रिंग के, तो वो हम देखेंगे आने वाली वीडियोस के अंदर। मिलते हैं गाइस फिर आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गाइस बाय बाय। शेयर करो इस वीडियो को, लाइक करो वीडियो को अगर आपको पसंद आई। अगर आपको कम समझ आ रहा है तो आप वीडियो को एक दो बार, तीन बार, चार बार जरूर देखो, आपको और ज्यादा क्लियर हो जाएंगे ये टॉपिक्स, क्योंकि मैं ना मतलब पूरा अलग कंसेप्ट लेके आपको ये टॉपिक समझा रहा हूँ बहुत अलग तरीके से, है ना। तो आप एक काम करो, वीडियो दोबारा देखो और आप, अगर आपको समझ नहीं आ रहा तो मिलते हैं फिर आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तब तक के लिए guys bye bye, see you in next video.